हिंद प्यारे बच्चों, स्वागत है आपका आपके अपने परिवार भारतवर्ष Classes में। तो प्यारे बच्चों, कल 3 february 2024 को class 8 का सामाजिक विज्ञान का weekly test लिया जाएगा और सामाजिक विज्ञान के weekly test में तीन सब्जेक्ट के प्रश्न आते हैं, इतिहास, भूगोल और यहाँ पे सिविक्स से। तो पिछले वीडियोस में मैंने आपको बताया था सिविक्स के कौन पार्ट से, आ, इतिहास के कौन पार्ट से प्रश्न आएंगे, भूगोल का भी बताया था, उनके प्रश्न उत्तर भी करवाए थे। इस वीडियो में हम सिविक्स पाठ्य पुस्तक से जो पाठ के प्रश्न आएंगे उन सभी प्रश्नों को हल करने वाले हैं। Very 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 important question है बच्चा, तो जल्दी से इस वीडियो को लाइक करेंगे, अपने अपने दोस्तों को शेयर कर देंगे। अभी तक आपने भारतवर्ष Classes को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न दे रखा है, रिक्त स्थानों की पूर्ति करें। पहला, मानव सामाजिक प्राणी है। मानव कैसा प्राणी है? सामाजिक। यहाँ पे खाली स्थान को भरना है तो यहाँ पे आप भरेंगे मानव एक सामाजिक प्राणी है। दूसरा है व्यक्ति और समाज का संबंध है। खाली स्थान में हम भरेंगे अनन्यो अन्योन्य श्रेय, अन्योन्य श्रेय। तीसरा दे रखा है बाल विवाह सामाजिक रिक्त स्थान है, तो यहाँ रिक्त स्थान में भरेंगे कुरीति, बाल विवाह सामाजिक कुरीति है। चौथा दे रखा है कानूनन लड़के और लड़कियों के विवाह, विवाह की आयु क्रमशः है। तो देखिए लड़कों का विवाह की आयु है 21 वर्ष और लड़कियों की है 18 वर्ष, तो पहले भरेंगे 21 फिर भरेंगे 18। पांचवा दे रखा है संविधान के अनुसार रिक्त स्थान से कम उम्र के बच्चों से बाल मजदूरी कराना दंडनीय है। तो यहाँ पे भरिए चौदह, चौदह वर्ष से कम उम्र के बच्चों को बाल मजदूरी कराना दंडनीय है। दूसरा प्रश्न दे रखा है नशाखोरी के दुष्प्रभावों को लिखें। तो लिखना है बच्चा नशाखोरी के निम्न दुष्प्रभाव हैं। पहला, स्वयं पर नियंत्रण कम होना। आप सभी देखते हो कि जो व्यक्ति नशा करते हैं, शराब, सिगरेट, दारू वगैरह का सेवन करते हैं, उनका स्वयं पर नियंत्रण नहीं होता है ना, उनकी मानसिक स्थिति खराब हो जाती है। दूसरा, शरीर का वजन कम होना। तीसरा, एकाग्रता में कमी। चौथा, स्मरण शक्ति में कमी, उन्हें याद नहीं रहती ये चीज़ें। और पांचवा, अपराधी प्रवृत्ति को जन्म देना। ये नशाखोरी के दुष्प्रभाव हैं। दूसरा है मानव तस्करी के क्या-क्या तरीके हैं? तो लिखिएगा, मानव तस्करी के निम्न तरीके हैं। पहला, प्रलोभन देकर, लालच देकर। जैसे आपके माता-पिता आपको अभी भी बोलते होंगे कि कोई भी अजनबी व्यक्ति आपको टॉफ़ी दे, मिठाई दे तो उसे बिना पूछे नहीं खाना, ठीक है, या फिर लेना ही नहीं। दूसरा है अपहरण करके, है ना, अपहरण करके भी तस्करी किया जाता है, धोखे से। अगला लिखेंगे जबरन या बल का प्रयोग करके, और पांचवा लिखेंगे धमकी देकर। अगला प्रश्न है बच्चा, बाल विवाह अधिनियम 2006 में क्या प्रावधान है? तो इसमें लिखना है, बाल विवाह की रोकथाम के लिए बाल विवाह अधिनियम 2006 की निम्न प्रावधान किए गए हैं। पहला, इसमें लड़कों और लड़कियों के विवाह की उम्र क्रमशः 21 वर्ष और 18 वर्ष निश्चित की गई है। दूसरा, अगर कोई व्यक्ति जिसकी उम्र 21 वर्ष से कम है और वह किसी 18 वर्ष से कम की लड़की से विवाह करता है तो इसे कानूनन अपराध माना जाएगा। ऐसी घटना होने पर ऐसे व्यक्ति के विरुद्ध पुलिस में प्राथमिकी दर्ज कराई जा सकती है। तीसरा लिखेंगे, अगर लड़की में या फिर या लड़की के, अगर लड़की के माता-पिता या अभिभावक ऐसे विवाह की अनुमति देते हैं अथवा विवाह के संयोजन से सहायता प्रदान करते हैं या विवाह रोकने में असफल होते हैं तो वे भी दंड के भागीदार होंगे। चौथा लिखेंगे, अगर कोई पुरोहित ऐसा विवाह संपन्न करवाता है तो वह भी दंड का भागीदार होगा। और आगे लिखेंगे, बाल विवाह को रोकने के लिए कोई भी व्यक्ति प्रथम दर्ज के जिला न्यायाधीश के पास याचिका दायर कर सकता है। छठा लिखना है, झारखंड में प्रखंड विकास पदाधिकारी को बाल विवाह निवारण अधिकारी के रूप में नियुक्त किया गया है। तो ये था सामाजिक समस्याएं पाठ के प्रश्न उत्तर सिविक्स में आने वाले। इसके पहले यदि आपने इतिहास और भूगोल वाले नहीं देखे हैं तो आप ज़रूर देखिए बच्चा, उससे भी यहाँ पे बहुत सारे प्रश्न आएंगे। थैंक यू बच्चा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया कीजिए।